नमस्कार, City Post live के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकांत प्रत्यूष। मैं आपको खबर बताऊं उससे पहले आप जरा इस नज़ारे को देख लीजिए। इस तस्वीर को देखेंगे तो आपको बहुत कुछ खुद अंदाजा लग जाएगा।
nitish kumar मुर्दाबाद।
तो आपने देख लिया किस तरह से नारे लग रहे हैं। उपेन्द्र कुशवाहा की कार्यकारिणी की बैठक थी और उपेन्द्र कुशवाहा जब उस बैठक में शामिल होने पहुंचे पंचायत भवन में तो किस तरह से नारे लग, लगाए जा रहे हैं। nitish kumar मुर्दाबाद, उपेन्द्र कुशवाहा जैसा हो, बिहार का मुख्यमंत्री कैसा हो, उ-, उ-, उपेन्द्र कुशवाहा जैसा हो। यानी अभी से जो लड़ाई है ये पता नहीं चल रहा है कि जो एनडीए के घटक दल हैं वो लड़ाई किसके खिलाफ लड़ रहे हैं, विरोधियों के खिलाफ या अपने ही घटक दलों के खिलाफ। क्योंकि जिस तरह से रालोसपा के कार्यकर्ता nitish kumar मुर्दाबाद के नारे लगा रहे हैं और उपेन्द्र कुशवाहा को मुख्यमंत्री बना रहे हैं, जबकि अभी मुख्यमंत्री के पद पर nitish kumar आसीन हैं, ऐसे में ये गठबंधन अगर हो भी जाता है तो इसका कितना लाभ मिल पाएगा। देखिए, ये बात जो है नेता, नेताओं के स्तर पर ही नहीं है। यानी ये लड़ाई जो है उपेन्द्र कुशवाहा और nitish kumar के बीच की लड़ाई, ये केवल उपेन्द्र कुशवाहा और nitish kumar के बीच की लड़ाई नहीं रह गई है, ये दोनों दलों के पार्टी के कार्यकर्ताओं की लड़ाई हो गई है। यानी दोनों दलों के जो कार्यकर्ता हैं एक दूसरी पार्टी को अपना दुश्मन मान बैठे हैं। तो नेता तो ठीक है, अवसर के अनुसार अपनी रणनीति बदल देंगे, अपना स्टैंड बदल देंगे, अपनी दुश्मनी को दोस्ती में बदल देंगे, लेकिन जो एक कार्यकर्ता होते हैं जमीनी स्तर के, वो जल्द अपना स्टैंड नहीं बदलते हैं। तो दो नेता अगर मिल भी जाते हैं, यानी उपेन्द्र कुशवाहा अगर महागठबंधन में नहीं जाते हैं, एनडीए में रह भी जाते हैं, तो वो कितना, अ, फायदा पहुंचा पाएंगे एनडीए को या कितना एनडीए का फायदा उनको मिल पाएगा, ये कह पाना बड़ा मुश्किल है। क्योंकि गठबंधन में रहेंगे लेकिन nitish kumar के जो कार्यकर्ता हैं उनको हराने के लिए जी जान लगा देंगे। उपेन्द्र कुशवाहा के कार्यकर्ता nitish kumar की पार्टी के उम्मीदवार को हराने के लिए एड़ी चोटी का पसीना बहाएंगे। तो ऐसे में एनडीए को फायदा होगा उपेन्द्र कुशवाहा से या नुकसान, ये बड़ा सवाल है। और उपेन्द्र कुशवाहा जिस तरह से nitish kumar के खिलाफ मोर्चा खुले हुए हैं, और एक मोर्चा नहीं खुले हुए हैं, एक साथ कई फ्रंट पर मोर्चा खुले हुए हैं। उन्होंने आज सबसे पहले कहा कि बिहार की शिक्षा व्यवस्था गर्त में चली गई है। बिहार की शिक्षा व्यवस्था के, को लेकर वो आंदोलन चला भी रहे हैं। वो खुद भारत सरकार के शिक्षा मंत्री हैं और बिहार में शिक्षा की बदहाली और कुव्यवस्था के खिलाफ वो लगातार मुहिम चला रहे हैं। और उन्होंने 28 नवंबर से एक बड़े स्तर पर पूरे राज्य भर में शिक्षा को लेकर आंदोलन छेड़ने का ऐलान किया है। दूसरा, उन्होंने एक मुद्दा छोड़ दिया है नीच वाला, जो नीच पॉलिटिक्स है, उसको लेकर भी 28 नवंबर से उनकी पार्टी पूरे प्रदेश के जिला मुख्यालयों से, अ, nitish kumar से माफी मांगने की मांग को लेकर, अ, प्रदर्शन करेगी, हंगामा करेगी।
तीसरा मोर्चा उन्होंने खोल दिया है कानून व्यवस्था को लेकर। तो जब कानून व्यवस्था ध्वस्त है, शिक्षा व्यवस्था खत्म है और सांप्रदायिकता को लेकर भी बहुत बड़ा आरोप लगा दिया है nitish kumar पर, यानी बीजेपी का जो एजेंडा है राम मंदिर, उस पर भी सवालिया निशान एक तरह से उन्होंने संकेत इशारे इशारे में लगा दिया है, उठा दिया है। और उन्होंने कहा कि nitish kumar जो कहते हैं कि सांप्रदायिकता से कभी समझौता नहीं करेंगे, उनके राज में तो सबसे ज्यादा सांप्रदायिक झड़प हो रही है, हिंसा की घटनाएं हो रही हैं। उन्हें यह भी लगता है कि nitish kumar अब तो समझौता कर चुके हैं सांप्रदायिक ताकतों से।
समझौता का मूड बना लिया है कि नहीं बनाया है, लेकिन घटनाएं तो ऐसी हो रही है, सांप्रदायिक शक्तियां किसी न किसी रूप में दिख रही है सब जगह और माहौल बिगड़ा है बिहार के कई हिस्सों में। तो इसके लिए भी हम चाहते हैं कि सख्त से सख्त कार्रवाई राज्य की सरकार करे ताकि ऐसी घटना आगे न हो, समाज में सद्भाव का वातावरण बना रहे।
तो सांप्रदायिक ताकतें कौन है, वो कि, किसके तरफ उनका इशारा है? बीजेपी के उन लोगों की तरफ जो उन्मादी हैं, जो सांप्रदायिकता को बढ़ावा देते हैं, उनकी तरफ है, किसकी तरफ है? तो सवाल उठता है कि उपेन्द्र कुशवाहा ने बीजेपी और nitish kumar दोनों के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। ये बात दिगर है कि बीजेपी के खिलाफ खुलेआम नहीं खोला है, पर्दे के पीछे इशारों इशारों में बीजेपी पर हमला जारी है और nitish kumar के खिलाफ खुलेआम कई फ्रंट पर मोर्चा खोल दिया है। तो ऐसे में ये गठबंधन अगर कायम भी रह जाता है, उपेन्द्र कुशवाहा एनडीए में रह भी जाते हैं, तो कितना इसका फायदा एनडीए को मिलेगा या उपेन्द्र कुशवाहा को कितना फायदा मिलेगा, ये कह पाना बड़ा मुश्किल है। आप सामान्य जन ज़्यादा समझदार हैं, आपकी समझ हमसे कम नहीं है और आप ज़्यादा सही आकलन करेंगे। हमने तो केवल जो सवाल हमारे जहन में थे उसे उठाया, जो हमारी समझ है उसे आपको बताया। क्या नतीजा होगा एनडीए के इस गठबंधन में चल रहे घमासान का चुनाव में, ये आप तय करिए। आपको हमारी ये खबर अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर करिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत साधुवाद, धन्यवाद।